नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सबकी दिवाली काफ़ी अच्छी बीती होगी और अब समय है कि आप वापस काम पे लग जाइए। देखिए 67 bpsc mains के लिए आपके पास सिर्फ तिरसठ दिन बाकी हैं और बहुत लोग अभी भी सीरियस नहीं है एग्ज़ाम को लेके और सोच रहे हैं कि एक बार 67 प्री का रिज़ल्ट आ जाता सामने, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि हमको क्या करना है। तो इस चीज़ को लेके मैं आपको एक रियलिटी चेक कराना चाहता हूँ। आप यहाँ पे ये देखिए, कल आपका 26 अक्टूबर हो जाएगा और आपके सड़सठवीं प्री का रिज़ल्ट 14 नवंबर को आएगा। बाकी आपका जो मेंस रहेगा वो 28 दिसंबर को है। तो 26 अक्टूबर से लेके 14 नवंबर के बीच में 19 दिन है। उसके बाद आपको जब रिज़ल्ट आ जाएगा तो 44 दिन मिलेगा। और आप सभी को पता है कि 44 दिन पूरा पढ़ाई तो होगी नहीं, लास्ट के दो चार दिन तो टेंशन और एंजाइटी में बीत जाते हैं। तो इफेक्टिवली अगर आप अभी नहीं पढ़ाई करते हो तो आपको 40 दिन मात्र मिलेंगे अपने मेंस की तैयारी करने के लिए। और एक बात आप याद रखिए कि जो मेंस का एग्जाम होता है वो काफ़ी डिमांडिंग होता है। आपके पास एक एडिक्वेट नॉलेज बेस होना चाहिए, तभी आप BPSC का मेंस क्वालिफाई कर पाओगे। और ख़ासकर इस बार सीटें बहुत अच्छी हैं, सीटें 802 हैं और आप लोग देख भी रहे होगे कि 68 की जो सीटें हो सकता है कम आए, बिकॉज जो अभी तक न्यूज़ आ रही है उसमें यही बताया जा रहा है कि उतनी सीटें नहीं आएंगी, मतलब जितनी इस बार हैं कि 800 900। तो बहुत सुनहरा मौका है, एटलीस्ट जिनको लग रहा है कि वो 100 प्लस पार कर रहे हैं तो वो पूरी तरह से मेंस की तैयारी शुरू कर दीजिए, बिकॉज पासा कब पलट जाएगा कुछ कहा नहीं जा सकता है, किसी को नहीं पता है कि कट ऑफ कितनी जाएगी। अभी आप तैयारी नहीं कर रहे हो और आपका प्री निकल जाएगा ना तो बहुत रिग्रेट होगा। और बाकी जिनका बहुत कम आ रहा है, जिनको 101% लगता है कि उनका प्री किसी भी हालत में क्लियर नहीं होगा, तो वो भी मेंस की तैयारी करें। 68 का नोटिफिकेशन कुछ दिन में आ जाएगा, एक बार नोटिफिकेशन आ जाएगा उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, आप प्री का पढ़िए कि मेंस का पढ़िए। बट इस वीडियो में हम 67 वालों की बात करेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट है इस वीडियो को ध्यान से समझना, बिकॉज एक एक दिन की वैल्यू होती है। अभी आपको भले समझ में ना आए, बट जब एग्जाम आ जाता है सामने ना तो लगता है कि यार काश एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा एक्स्ट्रा मिल गया होता तो हम ये टॉपिक कर लेते। तो देखिए कल से 26 अक्टूबर से लेकर 28 दिसंबर तक सिर्फ तिरसठ दिन बाकी है। इसमें आपको क्या-क्या ख़त्म करना है, पेपर वन ख़त्म करना है, पेपर टू ख़त्म करना है और आपको अपना ऑप्शनल प्रिपेयर करना है। मैंने इस वीडियो में जो आपको स्ट्रेटजी बताई है वो 19 दिनों की है, जो आने वाले 19 दिन है 14 नवंबर से पहले के, उसी की बताई है। बिकॉज 14 नवंबर के बाद बहुत कुछ बदल जाएगा। जिनका सिलेक्शन मेंस के लिए हो जाएगा वो मेंस का आगे कंटिन्यू करेंगे, बट मेजॉरिटी ऑफ लोगों का सिलेक्शन मेंस में नहीं होगा, तो उनको 68 के प्री के लिए पढ़ना होगा, बिकॉज आपके पास प्री के लिए भी काफ़ी कम टाइम बचेगा। अभी तक कैलेंडर को देखें और चेयरमैन सर की माने तो 8 जनवरी को प्री करा रहे हैं, और अगर 8 जनवरी को प्री होगा तो आपको 15 नवंबर से तो स्टार्ट करना ही होगा प्री के लिए। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो में आपको आगे 19 दिन की स्ट्रेटजी बताई गई है कि आप मेंस को कैसे प्रिपेयर करें, किस दिन क्या रखें ताकि आप ऑप्टिमम यूज़ कर पाएँ अपने दिनों का। तो देखिए पेपर वन में आपको हिस्ट्री, करंट और डीआई पढ़ना होता है और ये मोस्ट स्कोरिंग सेक्शन होता है। आप पेपर वन मास्टर कर लेंगे, पेपर वन में आपको 180, पचासी मिल जाएगा ना, तो रास्ता आपका बहुत आसान हो जाता है। इसके बाद पेपर टू में आपको पॉलिटी, इकोनॉमी और GEOGRAPHY और साइंस एंड टेक पढ़ना है। बाकी आपका ऑप्शनल जो भी है आपको वो पढ़ना है। तो यहाँ पे देखिए आपको इस महीने में पाँच दिन मिलेंगे, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। इन पाँच दिनों में आप क्या करोगे कि प्रीवियस ईयर का जो डीआई है उसको आप पढ़ लोगे, जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हैं, और आप कोशिश करोगे कि एक दिन एक ईयर का पढ़ो। एक दिन आप 66 का पढ़ो, एक दिन 65 का, एक दिन 64 का, एक दिन सात से बासठ का, इस तरह करके आप पढ़ते जाइए। उसके साथ साथ जो भी फॉर्मूले यूज्ड होंगे, जो भी फॉर्मूले आपको मिलेंगे, उनको आप किसी रफ शीट में, किसी ए फोर शीट में लिखते जाइएगा। बिकॉज देखिए तीन चार सेक्शन है, एवरेज हो गया, रेशियो प्रोपोर्शन हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, तो ये तीन चार एरिया में से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। कई बार क्या होता है कि फॉर्मूला दिया नहीं होता है, वहाँ पे आपको फॉर्मूला लगाना पड़ता है। जैसे आपको परसेंटेज का फॉर्मूला लगाना पड़ सकता है, एवरेजेस का लगाना पड़ सकता है, तो बेसिक फॉर्मूला आपको पता होगा तभी आप वहाँ पे सॉल्यूशन निकाल पाओगे। तो जो भी क्वेश्चन में आपको फॉर्मूले मिलेंगे उनको किसी ए फोर शीट में लिख लीजिएगा, लास्ट में रिवाइज करने में काफ़ी ईजी होगा। आप में से मैक्सिमम लोग के पास 65 तक का तो सॉल्यूशन होगा, बट बहुत लोगों के पास 66 BPSC के जो स्टैट है उसका सॉल्यूशन नहीं है। तो मैंने उसका सॉल्यूशन प्रिपेयर किया है, आप ये देख सकते हैं 66 BPSC के स्टैट का सॉल्यूशन है। और आपको जैसा पेपर में प्रॉपरली लिखना है, जैसा स्टेप वाइज लिखना है, मैंने वैसे ही सॉल्व किया है। आप इसको देख के दो आइडिया लगा सकते हो। पहला तो आपको 66 का सॉल्यूशन मिल जाएगा, और दूसरा आप ये देखिए कि पेपर में स्टेट को सॉल्व कैसे किया जाता है। बहुत सा स्टेप ऐसा होता है ना कि हमको पता होता है कि इसका आंसर यही होगा, बट हमको शो करना पड़ता है। साथ में आपको अपने आंसर को कैसे प्रेजेंट करना होता है वो चीज़ें भी मैंने यहाँ बताई हैं। जैसे आप पूरा सॉल्व करके अपने आंसर को बॉक्स में डाल दिया कीजिए, इससे क्या होता है चीज़ें विजिबल होंगी और बॉक्स में आप प्रॉपरली वही आंसर लिखोगे जो क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे आप एग्जांपल देखिए, ये 66 का क्वेश्चन नंबर 12 है। यहाँ पे पूछा गया था कि which combination of three crop contribute 50% of the total area under the food crop. तो पूरा सॉल्व करने के बाद आप लास्टली ऐसे लिख दोगे, hence barley wheat and rice combination contribute 50% of the total area under food crop. तो इससे क्या होता है कि एग्जामिनर को विजिबल रहता है, एग्जामिनर को चीज़ें दिखती हैं कि जो पूछा गया है आपने उसको सॉल्व किया है, आपने उसको लिखा है। तो यहाँ पे आपको पूरा का पूरा नंबर मिल जाता है। और मैंने 66 के सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। इस सॉल्यूशन का pdf मैं अपने Telegram CHANNEL पे डाल दूंगा, आप मेरे Telegram CHANNEL पे जाके इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। पहले कोशिश करिएगा कि जो क्वेश्चन है उसको खुद से सॉल्व कर लीजिए, जब समझ में ना आए कि कैसे हो रहा है उसके बाद आप ये सॉल्यूशन देख सकते हैं। आपको मेरे Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस तरह चलोगे तो आपका 31 अक्टूबर तक डीआई का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो खत्म हो जाएगा और डीआई पे आपका एक अच्छा खासा होल्ड बन जाएगा। इसके बाद आपको डीआई और पढ़ना होगा तो 14 नवंबर के बाद पढ़िएगा। इसके बाद हम नवंबर में एंट्री करते हैं। तो देखिए आपको नवंबर में 14 दिन मिलेंगे। इन 14 दिनों में आपको ऐसे टॉपिक्स पढ़ने हैं कि बाई चांस आपका प्री नहीं निकलता है तब भी आपको ये टॉपिक्स हेल्प करें। देखिए क्या है कि अगर आप इस वक्त करंट अफेयर पढ़ोगे तो हो सकता है कि 68 में वो करंट अफेयर काम ना दे, बिकॉज जैसा मैंने बोला है कि बीपीएससी में जो करंट अफेयर आता है वो थोड़े रिसेंट मंथ का आता है। तो जब 68 का मेंस होगा तब करंट अफेयर थोड़ी बदल जाएंगी। तो इस वक्त आपको स्टैटिक चीज़ें पढ़नी है, प्लस ऐसी चीज़ें पढ़नी है जो आपको 68 में भी हेल्प करे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है आपका हिस्ट्री।
देखिए, हिस्ट्री ऐसी चीज़ है ना कि पूरा स्टैटिक है। आप 66 में पढ़ो, 67 में पढ़ो, 68 में पढ़ो, स्टैटिक के टॉपिक्स पूरे के पूरे सेम रहते हैं। बस क्या होता है ना कि जैसे मान लीजिए कुछ 66 में पूछा है तो हो सकता है 67 में ना पूछे, कुछ 67 पूछा है तो हो सकता है 68 में ना पूछे। तो एक दो टॉपिक को छोड़ के बाकी पूरी चीज़ें आपको पढ़नी होती हैं। तो हिस्ट्री आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। हिस्ट्री को आप चार दिन दीजिएगा। इन चार दिनों में हिस्ट्री के जो मेजर पोर्शन है वो खत्म कर लीजिएगा। मेजर पोर्शन आपके कौन कौन से हैं? नेशनल मूवमेंट हो गया, थॉट्स हो गए, पीजन मूवमेंट हो गया। तो हर दिन एक एक टॉपिक पढ़िएगा। इसके साथ साथ आपको ऑप्शनल पढ़ना है। देखिए, ऑप्शनल आपको हर दिन पढ़ना है, बिकॉज जो भी आपका ऑप्शनल है वो चाहे 68 में रहे या 67 में रहे, वो चीज़ बदलने वाली नहीं है। तो उसको आपको टाइम देना ही देना है और अच्छा खासा टाइम देना है, बिकॉज ऑप्शनल बहुत मेक और ब्रेक होता है। आप पिछले सालों का रिजल्ट उठा के देख सकते हो कि जिन्होंने ऑप्शनल को इग्नोर किया या फिर जिनका मार्क्स ऑप्शनल में कम आया है उनका फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आया है। तो आपको ऑप्शनल को किसी भी हालत में इग्नोर नहीं करना है। ऑप्शनल के साथ साथ आपको जीएस के जो स्टैटिक चीज़ें हैं उनको भी पढ़नी है। तो चार दिन आप पढ़ेंगे हिस्ट्री, और हिस्ट्री के भी नोट्स मैंने अपने Telegram CHANNEL पर अपलोड कर दिए हैं, पूरा कंपाइल करके आप ये देख सकते हो। पूरे हिस्ट्री के नोट्स हैं, छियालीस पेज के नोट्स हैं। इसमें जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपको सब कुछ मिल जाएगा। देखिए, बहुत लोग पूछ रहे थे कि सर इसमें कुछ और ऐड करूं क्या, सर कहीं और से पढ़ लूं क्या। तो एक बात आप याद रखिए, ये सिर्फ इस एग्जाम के लिए नहीं है, किसी भी एग्जाम के लिए है, किसी भी रिसोर्स के लिए है कि पहले जो आपका प्राइमरी रिसोर्स होता है ना, जो भी रिसोर्स आप पढ़ रहे हैं उसको अच्छे से घोट के पी जाइए। मतलब ऐसा हो जाए कि उससे कोई क्वेश्चन पूछे तो आपका गलत ना हो, उसके बाद ही आप कोई दूसरा रिसोर्स उठाइए। पहले जो आपका बेसिक रिसोर्स है उसको कंप्लीट कर लीजिए। नहीं तो क्या होता है, लोग थोड़ा सा यहाँ पढ़ते हैं, थोड़ा सा वहाँ पढ़ते हैं, थोड़ा सा वहाँ पढ़ते हैं, कहीं से कुछ नहीं होता, बस वो हौच पौच होता है। इसीलिए कोई भी रिसोर्स हो पहले उस पर अच्छा सा कमांड बना लीजिए, उसमें से आपका क्वेश्चन आए तो गलत ना हो। बाकी उसमें आप वैल्यूएशन कर सकते हैं, छोटा मोटा कुछ आपको ऐड करना है, कुछ कंक्लूजन ऐड करना है, कोई डायग्राम बनाना है, कुछ करंट अफेयर की चीज़ें ऐड करनी है तो वो ऐड कर लीजिए। बट ऑल टुगेदर रिसोर्स मत बदलिए, उसी रिसोर्स में चीज़ें ऐड करिए, ठीक है। इसको आप मेरे Telegram CHANNEL से डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बाद आपको चार दिन POLITY को देना है। देखिए POLITY क्या है ना, POLITY स्टैटिक प्लस करंट आता है। इसमें जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है वो या तो स्टैटिक होता है या तो ऐसे क्वेश्चंस होते हैं कि वो करंट अफेयर में रहे हों बट उनका कुछ स्टैटिक लिंकेजेस हो वो पूछ लेता है, नहीं तो ऑल टुगेदर पूरा आपसे करंट अफेयर क्वेश्चन पूछ लेगा। लेकिन स्टैटिक चीज़ें बहुत हैं POLITY में, जैसे गवर्नर का रोल क्या है, प्रेसिडेंट का रोल क्या है, लोकसभा का क्या रोल है, राज्यसभा का क्या रोल है, इलेक्शन कमीशन का रोल पूछ लेगा, कास्ट का रोल क्या है पॉलिटिक्स में, क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स। तो ये सारी चीज़ें जो है ना स्टैटिक हैं, इनमें कुछ आप करंट पॉइंट ऐड कर सकते हैं। मैंने POLITY के नोट्स भी अपने Telegram CHANNEL पर डाल दिए हैं, आप ये देख सकते हो। ये नोट्स का पार्ट वन है, इसमें आपको प्रियम्बल मिल जाएगा, फेडरलिज्म मिल जाएगा, इलेक्शन कमीशन मिल जाएगा, जुडिशियल एक्टिविज्म मिल जाएगा, क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स मिल जाएगा, इलेक्शन में जो डिफरेंट इश्यूज हैं वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो ये आपका पार्ट वन है। इसके बाद मैं पार्ट टू भी डाल दूंगा, तो जो POLITY का आपका स्टैटिक चीज़ें हैं ना वो सारी खत्म हो जाएंगी। तो इस pdf को भी आप मेरे Telegram CHANNEL से डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ तक देखिए आपका आठ नवंबर हो जाएगा। और एक बात आप याद रखिएगा कि आपको ऑप्शनल साथ में करते रहना है। नेक्स्ट देखिए आपको एक हफ्ता और मिलेगा, एक हफ्ता इन द सेंस कि चौदह नवंबर आने में एक हफ्ता बाकी रहेगा।
और उस टाइम पे दिलों की धड़कन और बढ़ने लगती है, क्योंकि जैसे जैसे रिजल्ट का दिन पास आता है ना, पढ़ाई नहीं हो पाती है। तो उस टाइम पे आप क्या करिए कि ऐसा सेक्शन पकड़िए जिसमें बहुत ज़्यादा रट्टाफिकेशन ना हो, जो आप डे टू डे में चीज़ें देख रहे हैं वो चीज़ें आप आराम से वहाँ से पढ़ सकें। तो साइंस एंड टेक एक ऐसा पोर्शन है जिसको मुझे लगता है कि पढ़ने में बहुत ज़्यादा जोर नहीं आता है, क्योंकि साइंस एंड टेक को कहीं ना कहीं आप करंट अफेयर में पढ़ते ही रहते हो, चाहे इसरो का हो गया, नासा का हो गया, डीआरडीओ हो गया, रिन्यूएबल एनर्जी हो गया, कन्वेंशनल एनर्जी हो गया, इलेक्ट्रिक व्हीकल हो गया, सोलर एनर्जी हो गया, तो चीज़ें कहीं ना कहीं आप देखते रहते हो। तो इस पीरियड में आप साइंस एंड टेक पढ़िएगा। साइंस एंड टेक का भी नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जो स्टैटिक चीज़ें हैं। अ, मुझे ये नोट अपलोड करने हैं, बट कुछ ग्लिच की वजह से मैं अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ, बट मैं आज या कल में अपलोड कर दूंगा। ये जैसे आप देख सकते हो इकोनॉमिक प्लानिंग का नोट है। अ, इसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगा एलपीजी रिफॉर्म, ये जीएस टू में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अ, इसके बाद देखिए इसरो के अचीवमेंट, और इसके बाद आपका ये हो गया डीआरडीओ का अचीवमेंट। इनको मैं आज शाम या कल सुबह तक अपने Telegram CHANNEL पर डाल दूंगा। अ, कुछ pdf में ग्लिचेज आ रहे हैं इसलिए अपलोड नहीं हो पा रहा है, बट I make sure कि आज या कल में अपलोड हो जाए। तो आप इसी तरह चलते रहोगे तो आपका आ जाएगा बारह नवंबर। इसके बाद दो दिन बचा रहेगा, दो दिन में आप रिवाइज करिए, दो दिन में आप रेस्ट करिए, बिकॉज मुझे पता है कि लास्ट में पढ़ाई नहीं होगी। जब रिजल्ट आने वाला रहेगा, आपको पता है कि रिजल्ट आने वाला है, तब कितना भी कोई बोल दे वो दिमाग वहाँ पे स्टेबल नहीं होता, आप फोकस नहीं कर पाते हो। तो इन दो दिनों में तेरह और चौदह नवंबर को आपको मन करे तो पढ़ाई करिएगा, नहीं मन करे तो भगवान से प्रार्थना करिएगा कि जो भी हो अच्छा हो। तो ये रहा आपका चौदह नवंबर तक का टाइम टेबल। एक बार चौदह नवंबर आ जाता है, जैसा आपका रिजल्ट आता है, मैं उनके लिए भी बताऊंगा जो सिक्सटी एट का एग्जाम दे रहे हैं, मैं उनके लिए भी बताऊंगा जो चौदह नवंबर के बाद मेंस का प्रिपेयर करेंगे, उनको आगे कैसे बढ़ना है। बट चौदह नवंबर तक आप इस हिसाब से चलोगे तो आपका डीआई खत्म हो जाएगा, आपका हिस्ट्री का मेजर पोर्शन खत्म हो जाएगा, आपका POLITY खत्म हो जाएगा, आपके साइंस एंड टेक का मेजर पोर्शन खत्म हो जाएगा। और उसके बाद अगर आपका रिजल्ट पॉजिटिव आ जाता है तो आपके ऊपर बर्डन बहुत कम होगा। लेकिन अगर आपने इस टाइम पे अट्ठारह उन्नीस दिन खराब कर दिए तो बाद में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। आपको बहुत चीज़ें करनी होती हैं बाद में। आपने कभी आंसर राइटिंग नहीं किया है तो उसको भी करना होगा, उसके साथ साथ करंट अफेयर के टॉपिक्स भी पढ़ने होंगे, साथ ही आपको ऑप्शनल प्रिपेयर करना होगा, ऑप्शनल का टेस्ट सीरीज देना होगा। तो बर्डन बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। उस टाइम के लिए चीज़ें मत छोड़िए, अभी आपके पास अट्ठारह उन्नीस दिन है, इसको बहुत ही ऑप्टिमम तरीके से यूज़ करिए। इसके बाद जो लोग कॉन्फिडेंट हैं उनका प्री निकल जाएगा, एकदम सेफ जोन में है, तो आगे की प्लानिंग वो अपने हिसाब से आराम से कर सकते हैं, क्योंकि आपका चौदह नवंबर तक तो science and tech, history, polity, ये सारी चीज़ें खत्म हो जाएंगी। इसके बाद जो आपके सामने बचेगा वो मेजरली ये पोर्शन रहेगा, एक आपका इकोनॉमी GEOGRAPHY रहेगा प्लस करंट का क्वेश्चन रहेगा। तो ये दोनों चीज़ें आप आराम से पढ़ते रहेंगे। जो मेंस तीन सौ पैंसठ आता है उससे बहुत से टॉपिक्स आप उठा लीजिएगा। अ, मैंने जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं जी एस वन के, जी एस टू के, अ, जो गेस क्वेश्चंस हैं उनको पहले कर लीजिएगा, उसके बाद ही कुछ और पढ़िएगा, बिकॉज वो मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख के मेंस का, फोरम का, आईएएस बाबा का, तीनों मैगजीन में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दिए हैं जो इस साल काफ़ी बार रिपीट हुए हैं, उनको एनालाइज करके वहाँ लिखा है, तो वो पहले पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही उसके ऊपर कुछ भी पढ़िएगा आप। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको जो बचे हुए दिन हैं उनकी इंपॉर्टेंस समझ में आ रही होगी। और बाकी चौदह नवंबर के बाद आपको कैसे प्लान करना है, अगर आप ये चाहते हैं कि इसका भी वीडियो मैं बता दूं, डिटेल वीडियो कि आपको किस हफ्ते किस दिन क्या पढ़ना है, तो आप मुझे बता दीजिएगा कमेंट करके, मैं उसकी वीडियो बना दूंगा। और बाकी आपको मेरे सारे नोट्स मेरे Telegram CHANNEL पर मिल जाएंगे। समय बिल्कुल वेस्ट मत करिएगा, ये टाइम जो है वो लौट के वापस नहीं आएगा और बहुत क्रूशियल वक्त है आपके लिए, आपके परिवार के लिए, आपके माता पिता के लिए। तो एक दो महीने पूरी जान लगा दीजिए, एक बार आपका मेंस अच्छा हो जाएगा, उसके बाद इंटरव्यू में इतना टेंशन नहीं रहती है।